असलाम आलाrove आप देख रहे हैं फरीन द किच्छन Actually, अब के साथ में बहुती फेमिस मूंबई स्पेशल रेसिपी शायर कर रही हूं समजम पुलाओ जो भुछी फेमिस हैं और बहुती डिलीशुस है और बहुती वैल नोन रेसिपी है तो चलिए प्रेसिबी बनाना स्टार्ट करते हैं तो अब इसका फर्स स्टेप स्टार्ट करते हैं, हम पहले कौफते बनाएंगे मीट बॉल्स, इसके लिए मैंने कीमा लिया है, मशीन का आदा किलो, इसमें मैंने 1 टीबल स्पून गर्मसाला पॉडर डाला है, 1 तीबल स्पून टर्मरिक पॉडर, सॉल्ट अकॉर्डिंग टी टेस्ट, 1 टीबल स्पून जिंजर कालिक पेस्ट, दोनों चीज़े बन टीबल स्पून होने चाहिए, और चर्नी की भुनीवी दाल का पॉडर, 2 टीबल स्पून, यह इसका बाइंडिंग एजिंट है, यह बाइंडिंग के काम करेगा, 1 टीबल स्पून ग्रीन चिली पेस् पॉडर, 1 टीबल स्पून रचिली पॉडर, चिली अब अपने टेस्ट का अकॉर्णिक लग सकते हैं, कि आप कितना स्पाइसी पसंद करते हैं, और वन स्मॉल अनियन को चॉप कर लिया है, अब हम इन सभी इंग्रीटिंट्स को ग्राइंड कर लेंगे, ऐसा दीके फाइन कर लेंगे इससे, अब जिफ तक हमारे कोफते मेरिनेट हो रहे हैं, हम दूसरे इंग्रीटिंस टेक कर लेते हैं, चिकन ली है मैंने वन केजी और हाफ कीजी मॉटन को, अनियन और जिंजर गालिक पेस्ट और सॉल डाल के बॉयल कर लिया था, इससे फुल रेडी कर लिया है अनियन पूरा टेंडर हो चुका है, कैसे गडंटो, वन बेंटो इसे कट कर लिया है, वन बेंट अनियन को आसे फाइनली चॉप कर लिया है, ग्रीन चिली और दू स्कृचली है, पाइब आसे हाफ प्रिसेस में कट कर लिया है 2 Tbsp. Green Chilli Paste & 2 Tbsp. Ginger Garlic Paste Saaf & Dhani Powder 2 Tbsp. इसे ट्राय-Roast करके इसे ग्राइंड कर लिया है 4 Tbsp. Curd 1 Tbsp. Garam Masala Powder Curry Leaves Kevra Water 1 Tbsp. Salt according to your taste और कुछ Whole Spices लिये है 2 Cinnamon Stig, 3 Badi Lai Chee, Long Bay Leaves, Pepper & 1 Tbsp. Zera Potatoes को भी ऐसे लेंद में प्रेंच प्रेंच प्राइस शेप में कट करके इसे कलर में सोक कर लिया है Food Color 3 eggs को हांड बॉयल किया है अब हमें एक वेसल में ओयल कर लेंगे इसमें मैंने तीन बड़े चमच ओयल लिया है ओयल की कॉंटिटी इसमें थोड़ी जादी ही होती है जैनरल समांट में होती है तो ही टेस्टी लगता है अब इसमें मैं जो फाइनली चॉप्ट अनियन थी वो एट कर रही हो इसे हम गोल्डन ब्राउन फ्राइ करेंगे और जब थोड़ी फ्राइ होने लगेगी तब इसमें हम होल स्पाइस भी एट करेंगे इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है तो आप यह ज़रूर एट करें इससे स्किप नहीं करें और अब मैंने चिकन एट किया है चिकन को भी अच्छे से कलर चेंज होने तक सॉटे करेंगे चिकन का कलर अच्छे से चेंज हो चुका है अब इसके अंदर मैं चिंजर गालिक पेस्ट और ग्रीन चिली जका पेस्ट एड़ करूंगी इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चिंजर गालिक के साथ चिकन अच्छे से भून चुकई है अब मैंने टेमैटोस यह जड़ा और सॉल्ट इससे भी टाल की अच्छे से देटे लेंगे, अब अब मैं इतना को करना है ताके टेमैटोस अच्छे से टैंडर हो जाएं अब मैंस में सौफ और धनिया सीट्स जो हमने ग्राइंड किया था वह मैंने एट किया है और गरब मसाला पॉडर इसे बहुती अच्छा टीस्ट आता है इसे भी डाल कि हम अच्छे से भून लेंगे कि मैं अब हम अपने चीटन को Tender होने लो फ्लम पे चोड़ देंगे जब तक हमारा चीकन को कोyor olla है हम प्रेंच फ्राइस स्टाट करते हैं और अब मैं अच्छे से गर्म करदिया है और अब मेंने में इस में प्रेंच फ्राइस एट की है इसके घ्र डॉने तक फ्लेम को मैं एक्जस करते रहना है मेडियम तू लो में और अगर आप चाहें तो इसमें ग्रीन कलर भी आड़ कर सकते हैं वैंने सब औरेंज फूट कलर एड किया है जो फूट अपरेंज प्रेंच प्रैस के लिए जो आप मर्जी चाहें कलर एड करें वह भी बहुत ही अ इसी तरह फ्राइ करेंगे फ्राइज भी फ्राइज हो चुकी है अब चिकन चेक कर लेते हैं कि कितना टैंडर हुआ है देखे वाटर काफी रिडियूस हो चुका है टमैटोस भी स्मैश हो गए है अब हम इसे भून लेंगे अच्छे से ऑईल की सेपरेट होने तक अब भू अगर अब चाहें तो एट करें नहीं तो अब सकते हैं लेकिन इसे अच्छा टेस्ट आता है बस अब हमें फ्लेम हाइर करना है और इसे अच्छे से भून ना है ओल से अपरेट होने तक हमारा चिकन ग्रीवी अच्छे से भून चुकी है अब मैं इसमें मटन एट कर रही और स्टॉक मैंने अलग कर लिया है सिर्फ मटन अभी मैंने एट किया है ताके मटन भी डालके हम इसे अच्छे से भून लें थोड़ा साथ में ताके मसाले का जो फ्लेवर है इन पीसे में भी चला जाए अब इसे अच्छे से भून लेंगे साथ में अब अच्छे से भून सिप्रोफ लिए को अब अ FR औरक बदू हो चुका और इसे चुटए- उत पुरूशन लेकिये कर फोटों-प्रेशह से रोल कर लेंगे हैं इसको पहले हम ग्रीज कर लेंगे उन बहुत ही चुटे-चुटे हमें भूरी तेना है कोई क्राक्स नहीं हो बस हमें इतनी बड़ा बनाना है बॉल इसे फ्राई करना स्टार्ट करते है यूड से गरम कर लिया है immat i'm Youùng प्राउड नहीं करें और प्रहुले स्टार्ट में अमें हाय रखना शलुटे देहर थों देर की बाद हमें अभाट को मीडियम कर देना है तोड़ी देर फ्राइब हो जाए पर उसके बाद हमें इसे टर्न करना है दिखे इदर कोफ़ते अच्छे से फ्राइब हो चुके हैं एबन कलर आ गया है इनके उपर अब इसे ड्रें कर लेंगे और बाकी के पीसे भी हमें इसी तरह फ्राइब करेंगे 750 ग्रैम्स बस्मती राइस को मैंने सोग करके रखा था फॉर हाफ एनार अब मैं इसमें एड कर रही हूं और अब मैं इसमें वाटर एड करूंगी 600 ml क्यूंकि हमने थोड़ा सा स्टॉक भी लिया था और इससे हलके हातोस अच्छे से मिक्स कर लेंगे कार्णा है और फ्लेम को हमें इस टेम पे हाय रखना है और चाबलों मैं सॉल्ट टैरेंट करूंगीों कि हमे ध्यान रखना है क्यूंकि वागी कीचीजहों मं भी अससान श्रॉट है तो इससे यह बैरिसमे केवरव बाट्र मेरे निकिडीर 3 दाल के रिखने केवरन के च Emerald Water डाल भी से मिक्स कर लेंगे जब अब फिर हमें, हेवी बॉटम तबा लगा के इसे स्टीम में कुक करेंगे, इसे दम में कुक करेंगे हमें इस टेम पे बहुत हलकी हातों से मिक्स करना है ताकि हमारे राइस नहीं टूटें देखिए मैंने दबा प्लेस कर दिया था और फाइम मिनिट्स हो चुके हैं अच्छे से स्टीम आ चुकी है अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे बहुती हलकी आतों से अब इसमें मैं कुफ्ते एट करूंगी सारे कुफ्ते हमें अच्छे से प्लेस कर देना है और झाय अज प्रेंच्ज परी इसमें मैं इसमें एह कररूंगी अष्ट करा किया इसे हम स्टीम कूक करेंगे वर 10 मिनिट्स टार्ट में हमें हाइर रहनेद्देना है व्र 5 मिनिट्स ऐसके बाद हम 10 मिनिट्स नो फ्लेम प्लेम पर कूक में और और फिर हम इसे डिश्राउट करेंगे हमारा टेस्टी और यमी सा जमजम पुलाव बन के रह रही हुआ है जो इतना देखने में ही टेंप्टिंग लगता है जिसे देखते ही खाने का दिल होता है तो आप इसे खाएं खिलाएं और इंजॉय करें अपने फैमिली के साथ अपन क्लिक करना ना भूलें ताके रेगुलर नोटिफिकेशन्स मिलते रहें फिर मिलेंगे इंशालला टेस्टी और यमी रेसिपी के साथ नए वीडियो में अल्लाहाफ़स थैंक यू